काफी लोगों का आ रहा है सर आरआरबी का form निकला हुआ है ना, ये छोटा सा डिस्कशन। सर RRB JE का form निकला हुआ है और समझ में नहीं आ रहा है कि कौन से zone से फिल करें। यहाँ दो क्वेश्चन स्टूडेंट्स के सबसे ज्यादा राइज होते हैं। पहला है सर zone कौन सा फिल करें, कौन से zone से form को डालें। और zone के बाद दूसरा पूछ रहे हैं बच्चे कि सर Department वाइज भी चॉइस पूछ रहा है, है ना। अभी तक कुछ बच्चों ने अगर form नहीं भरा है तो I think उनको नहीं पता हो, अंदर Department वाइज भी आप लोगों से चॉइस फिल करवाएगा, ठीक है। तो मैं इन दोनों क्वेश्चंस पर एक छोटा सा डिस्कशन। देखो सबसे पहले बात करें zone की कि कौन से zone से भरें, यानी कि कौन से सेंटर से भरें। भाई आज राजस्थान वाले कहते हैं भाई अजमेर से भरें, भोपाल से भरें, दूसरे स्टेट के कहते हैं कोई उड़ीसा का भुवनेश्वर से भरें, कोई बेंगलुरु से भरना चाहता है, कोई चेन्नई से भरना चाहता है, कोई कोलकाता से, कोई रांची से। देखो यार सीधी सी बात है, अगर सभी पर्टिकुलर ऑनलाइन वाले टीचर्स कहेंगे कि आप तो इस zone से भर दो, तो सब उस zone से भर देंगे, तो जिन zone को नहीं भरा उनकी कट ऑफ लो जाएगी और जिनको सबने भर दिया उनकी कट ऑफ अपने आप हाई चली जाएगी। तो आप मुझसे zone पूछ के खुद के zone को खतरे में डाल रहे हो, क्योंकि जो मैं zone बताऊंगा आप लोगों को, आप वो फिल करोगे तो वो आप नहीं, आपके साथ न जाने कितने स्टूडेंट्स फिल करेंगे, जिसकी वजह से उसकी कट ऑफ वैसे ही ऊपर चली जाएगी। तो मैं आप लोगों को यही कहूंगा, देखो कट ऑफ में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, 2-5 नंबर का डिफरेंस है। जैसे पिछली बार सबने वीडियो बनाए, पिछली बार वैकेंसी है, बेंगलुरु का नहीं किसी ने बोला तो बेंगलुरु की कट ऑफ जो है काफी कम चली गई, क्योंकि वो form फिल ही नहीं किया किसने, किसी ने, सबने भाई यहाँ वैकेंसी ज्यादा है, यहाँ का डालो वहां का डालो, है ना। मैं तो एक बात जानता हूँ, आप अपने दो चॉइस में से किसी एक चॉइस को प्रीफर करो। मतलब आपके पास जितने zone है ना, 10 12 15 zone, इतनी चॉइस नहीं होनी चाहिए कि मैं तो किसी से भी भर दूंगा। आप पहले तो 2 या 3 चॉइस बनाएं और उन 2 या 3 चॉइस में सबसे पहली प्रेफरेंस लें पोस्ट वाइज कि किसमें पोस्ट ज्यादा है। भाई आपको तो सिर्फ नौकरी, देखो सबकी अलग-अलग प्रेफरेंस होती है, तो पहले तो देखो किसमें पोस्ट ज्यादा है, है ना, ज्यादा है। जिसको नौकरी ही लगनी है वो सिर्फ पोस्ट देखो, पोस्ट कहाँ ज्यादा है वहां से डाल दो, कहीं भी चलेगा मेरे को तो। मेरे को तो मतलब कोई मान लो एमपी का बंदा है और वो बोल रहा है मैं तो रांची भी चला जाऊंगा, जाओ भर दो, कोई दिक्कत नहीं अगर वहां पोस्ट ज्यादा है तो। जहां पोस्ट ज्यादा है वहां भर दो कुल मिला के। अगर सिर्फ नौकरी चाहिए कहीं पे भी लग जाए मेरी तो। कुछ लोगों की प्रेफरेंस रहती है चाहे मेरी जॉब लगे ना लगे लेकिन मैं घर से ज्यादा दूर नहीं जा सकता, तो भैया वो अपने पर्टिकुलर स्टेट में जो भी पर्टिकुलर नियरेस्ट है, जैसे राजस्थान वालों को कहूंगा भैया अजमेर भरो या ज्यादा से ज्यादा भोपाल भर दो, है ना। तो अजमेर या भोपाल में से एक चॉइस लें राजस्थान वाले।
इसी तरह से अजमेर या अब देखो दो चॉइस में से तो अब आप अपने हिसाब से फिल कर सकते हैं, क्योंकि एक में 26 वैकेंसी, एक में 36 वैकेंसी है, 10 वैकेंसी का डिफरेंस है, तो आपको जो सही लगता है वहां से आप फिल कर सकते हैं। जोन आपको कोई नहीं बता सकता, ये आपकी खुद की प्रेफरेंस पे निर्भर करता है कि आपको कहीं पे भी नौकरी दो, मेरे को तो चलेगी, मेरे को तो नौकरी चाहिए, तो जहां ज्यादा पोस्ट है वहां भर दो भाई, और लास्ट ईयर की कट ऑफ देख लो थोड़ा बहुत, है ना। तो एक तो पोस्ट ज्यादा है उस हिसाब से भर लो, दूसरा कट ऑफ कहाँ की कम है उस हिसाब से भर लो, और एक सबसे मतलब आप जब form फिल करने बैठोगे ना तब आपको समझ में आ जाएगा सबसे जो प्रेफरेबल चीज जो होती है, जो चॉइस होती है, जो सबसे बंदा सोचता है नहीं यार इसमें क्या फर्क पड़ता है, सबसे ज्यादा जो चॉइस रहती है ना वो रहती है यार मेरे को ना घर से दूर नहीं जाना यार, क्योंकि आप ट्रेन चले मतलब लोको पायलट नहीं बनने वाले हो कि आज यहाँ कल वहां, है ना। आपको जो जॉब मिलेगी आप एक लोकेशन पे जॉब करोगे, क्योंकि आप जूनियर इंजीनियर हैं, यूं नहीं भी ट्रेन में बैठ के और ट्रेवल कर रहे हो, ऐसा नहीं है। तो सबसे पहली प्रेफरेंस में इन सब में से आपको कहूंगा कि आप अपने नियर बाई वाला सबसे पहले जोन प्रीफर करें, मेरे ख्याल से तो है ना, नियर बाई वाला, नियर बाई टू होम ये वाला। तो ये तीन चीजें हैं जिनको आप ध्यान में रख के अपने form को फिल कर सकते हो गाइस। तो कौन से जोन से फिल करें ये आपको कोई नहीं बता सकता गाइस एक्चुअल में, है ना। आप घर वालों से पूछोगे तो वो हमेशा घर के पास रहने की, तो मैं तो हमेशा यही कहता हूँ यार अपने आप को इस काबिल बनाओ कि साला नौकरी डिसाइड नहीं करे कि इसको कौन सा जोन मिले, हम डिसाइड करें कि हमको कौन से जोन से नौकरी करनी है। यार कम से कम इतनी औकात तो होनी चाहिए ना यार, इतनी प्रिपरेशन तो होनी चाहिए कि साला हम एग्जाम दे रहे हैं तो इतना कॉन्फिडेंस तो होना चाहिए कि यार मैं कौन से जोन से भरूं, ये मेरा डिसीजन होना चाहिए, ना कि रेलवे डिसाइड करे कि यार इस बंदे को इस जोन से देंगे। मान लो अगर ऐसा कोई ऑप्शन होता कि आप सारे जोन से form डाल सकते हो, फिर आपकी मेरिट वाइज आपको जोन प्रोवाइड करवा दिए जाते, समझ रहे आप लोग। तो उस केस में रेलवे डिसाइड करेगा कि आपको कौन सा जोन मिलेगा। तो कम से कम ये दिन तो नहीं देखने पड़ रहे ना आप लोगों को, सिर्फ Department देगा आप लोगों को, Department की चॉइस भर सकते हो आप ऊपर नीचे। तो आपकी मेरिट के बेसिस पे सिर्फ Department डिसाइड करेगा, मतलब Department आपको को कौन सा मिलेगा ये रेलवे डिसाइड करेगा। रेलवे ये नहीं चाहता कि वो आपके जोन भी डिसाइड करे, इसलिए उसने कहा भैया किसी एक जोन से form फिल करो। अब साला जोन में तो हमारी चॉइस है, तो हम तो हमारी चॉइस ऑफकोर्स क्लियर होने चाहिए। अगर सिर्फ जॉब चाहिए तो भैया ये चाहे कहीं से भी मिल जाए, जहां पोस्ट ज्यादा है और कट ऑफ कम है। और अगर आपको लगता है कि नहीं भैया मैं घर नहीं छोड़ सकता, या छोड़ूंगा घर ऑफकोर्स जॉब लगेगी तो, लेकिन मैं वन नाइट जर्नी से ज्यादा नहीं कर सकता, या फिर मुझे घर के आसपास ही रहना है, या एक टाइम ऐसा है जब मुझे घर पे भी पोस्टिंग मिले यानी अपनी सिटी में जॉब मिले, तो आप लोग अपने नियर बाई होम का भर दीजिए, दैट्स ओके. 90%, 90 तो नहीं लेकिन 80% तो कहूंगा सब इसी चॉइस से भरते हैं, नियर बाई टू होम।
इसलिए कट ऑफ में बहुत ज्यादा अंतर नहीं होता है। So don't be worry about that. अगर वरी करना है, अगर टेक्निकली चीजें पूछना है तो इसमें पूछो सर Department कौन सा बने, तो मैंने Department के लिए तो आप लोग बहुत अच्छा analysis किया है, मैंने पूरा बहुत अच्छा analysis करके पेपर में लिखा है बहुत बढ़िया तरीके से, है ना। मैं इसके ऊपर आने वाले टाइम पे वीडियो भी बनाऊंगा। मैं आपको प्रेफरेंस बताऊं तो भाई आप लोग अपना आर एन डी यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट, इसको सबसे पहली प्रेफरेंस में रखें। इसमें आपको काफी नई चीजें सीखने को मिलेगी और आने वाले आपके करियर बूस्ट के लिए बहुत जरूरी है ये। तो इस आर एन डी department को आप पहली प्रेफरेंस में रखें। सेकंड प्रेफरेंस में गाइस आप एस एन टी को रख सकते हो, सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन। इसकी जगह आपको एक सिग्नल भी दिया हुआ है तो आप उसको भी फिल कर सकते हैं। सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन का जो है, आर एन डी की जगह आपको आर एन डी के साथ साथ एक Department रिसर्च, सिर्फ रिसर्च के नाम से भी दिया हुआ है, तो ये वाले Department आप लोग भरे, है ना। तो आर एन डी का अलग Department दिया हुआ है, रिसर्च का, तो दोनों साथ में भर देना ऊपर नीचे। सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन सिग्नल दिया हुआ है। सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन गाइज आपको आने वाले टाइम पर मेट्रो में जॉब करने या मेट्रो में ट्रांसफर लेने में काफी हेल्प करेगा, क्योंकि आने वाले टाइम पर आप सबको याद है बुलेट ट्रेन और मेट्रो ट्रेन का ही फ्यूचर है। तो जो लोग रेलवे में काम कर रहे हैं ना, मैंने हम साथ वाले ही हैं हमारे, तो मैंने उन्हीं से पूरा जब उनके सभी काम का ब्यौरा देखा तो सबके हिसाब से मैंने ये पर्टिकुलर आप लोगों के लिए प्रेफरेंस बनाई है। थर्ड नंबर पे सर हम लोग क्या करें, थर्ड नंबर पर हम लोग चलें तो गाइज आप लोगों का थर्ड नंबर पर आ जाता है ये हमारा टीआरडी। सर ये क्या है? यह है ट्रैक्शन डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि आपके ट्रैक्शन को, लोकोमोटिव को जितना भी सप्लाई देना एंड ऑल that, वो सारा काम पूरा टीआरडी के थ्रू किया जाता है। तो जब कभी कोई पर्टिकुलर नया स्टेशन बनाया जाता है, नया इलेक्ट्रिक ट्रैक बनाया जाता है, तो इसमें सबसे पहले आप लोगों की डिमांड होगी। यहाँ आपको साइड जॉब करने को मिलेगा, बट ये आप लोगों के सीखने के लिए बेहतरीन है। अगर आप इस Department को ज्वाइन करने के बाद प्राइवेट सेक्टर में जाते हो तो आप लोगों को लाखों करोड़ों के पैकेज मिलने के चांस है आने वाले फ्यूचर के टाइम पे, ठीक है। तो हम लोग तो यार पैसे को भी प्रेफरेंस देते हैं ना कि अभी गवर्नमेंट जॉब मिल जाए, अब आने वाले टाइम पर गवर्नमेंट जॉब करेंगे, कंटिन्यू रखना चाहो तो कंटिन्यू रखो, लेकिन प्राइवेट के ऑप्शंस भी खुले हुए रहने चाहिए। तो ट्रैक्शन डिस्ट्रीब्यूशन आपका चौथा, तीसरा Department. चौथा गाइज आप अपना ईएमयू एंड टीआरएस में जा सकते हैं। EMU and TRS, this is EMU and TRS के अंदर आप लोग जा सकते हैं। ये इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिक मल्टीपल यूनिट्स हैं और टीआरएस आप लोगों का गाइस आपका, अ, वो ट्रैक्शन रोलिंग स्टॉक है ना। तो ये सारे काम आप लोगों को वर्कशॉप से रिलेटेड काम में काम मिल जाते हैं यहाँ पर, है ना। रनिंग मेंटेनेंस मतलब आपके ट्रेन का रनिंग मेंटेनेंस, यानी ट्रेन जब, अ, रन होकर आती है तो जब पर्टिकुलर किसी, मतलब जहां से मान लो आज यहाँ से ट्रेन छह बजे डिपार्ट होने वाली है तो पहले उसको पूरा चेक किया जाता है और चेक करने का काम पूरा ईएमयू एंड टीआरएस Department का होता है, तभी ट्रेन आगे बढ़ती है। यानी ट्रेन का संचालन किसी भी एग्जैक्ट लोकेशन से डिपार्ट तभी होती है जब इसके द्वारा हरी झंडी दे दी जाती है that everything is okay in the train, है ना। Here it is. पांचवा Department गाइज अगर आप लोग बात करें तो इसके बाद आप भर सकते हैं अपना general services. General services guys आप लोगों को ओवरऑल वो सब चीजें बता देता है जनरल सर्विसेज, जिसमें आप लोग पूरा का पूरा जो भी नॉर्मल किसी भी प्लेटफॉर्म का, ट्रेन का, मतलब ये एक ऐसा बंदा होता है जो सब जानता है, क्योंकि हर जगह इसका काम है जनरल सर्विसेज की। ये ट्रेन के अंदर का, प्लेटफॉर्म का, पूरे रेलवे स्टेशन का, सबके बारे में हर जगह उपलब्ध होगा, तो इसको सारी जानकारी रहेगी। तो इसका कॉन्ट्रैक्टर वगैरह से सबसे बहुत अच्छी लाइजनिंग रहती है, तो ऊपर का पैसा भी अच्छा कमाने का होता है ना, कहना नहीं चाहिए बट हाँ लाइजनिंग अच्छी रहती है, तो लाइजनिंग अच्छी रहती है और आपको छोटे मोटे सारे काम आते हैं। तो इसमें छोटे मोटे इतने काम आते हैं कि आप आने वाले टाइम पर अपना खुद का बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हो, है ना। This is in general service. ये हो गया आपका पांचवा Department. सिक्स्थ अगर मैं बात करना चाहूं तो ये आपका है ट्रैक मशीन। ट्रैक मशीन आप लोगों का सिक्स्थ नंबर पर आप लोग अपनी प्रेफरेंस दे सकते हैं। इसमें गाइज आपके जितने भी ट्रैक हैं, जिन पर रेलवे ट्रैक है ना, ट्रैक मशीन्स वगैरह हैं, तो गाइज ध्यान से सुनना, ट्रैक मशीन में आप लोगों का जितनी भी ट्रैक मशीन है, यानी कि पूरा ट्रैक का जितना भी मेंटेनेंस और ऑपरेशन का काम चलता है, पूरे ट्रैक को चेक करने वगैरह का, वो सारा ट्रैक मशीन में किया जाता है। तो लास्ट वन आप लोग भर सकते हैं गाइज, सेकंड लास्ट बोल रहा हूं, ये आप लोगों का वर्कशॉप, वर्कशॉप में आप भर सकते हैं। वर्कशॉप में आप लोगों को बस थोड़ा सा मैकेनिकल वालों की तरह थोड़ा सा काम ज्यादा करना पड़ेगा, है ना। आठवां आप लोगों का लास्ट, आप लोगों का स्टोर डिपो, है ना, स्टोर डिपो। ये सब प्रेफरेंसेस है, ये पूछो, टेक्निकल चीज पूछो यार। अब सर मैं कौन कहां से भरूं form, भाई ये तो तुम्हारी चॉइस है यार। हाँ, कट ऑफ वगैरह का अंदाजा लगा, देखो आपको जॉब कहाँ करना है वो आप डिसाइड करो, कौन सी सिटी में करनी है, कौन से कहाँ पर रह के करनी है, बट वहां पर आपको कौन से Department में करनी है, तो ये प्रेफरेंसेस मैंने आप लोगों को अकॉर्डिंगली लिख दी है, काफी रिसर्च के बाद लिखी हुई प्रेफरेंसेस हैं, ठीक है। अगर आपको इनमें भी ये जानना है कि सर कौन सा Department में क्या काम होता है, तो आप मुझे पर्सनली कॉल करके पूछ सकते हो। I will explain in each and every department आपका क्या क्या काम रहने वाला है एज अ जूनियर इंजीनियर, ठीक है। बट मेरे ख्याल से इतना जाने की जरूरत नहीं है, वो तो वैसे भी जॉब में जाओगे, बट मेरी तरफ से आप ओपन है, आप मुझे कभी भी कॉल कर सकते हैं। मैंने अपना नंबर दे रखा है, ये लीजिए आप लोग nine six eight zero two four nine eight four two, और आपको मैंने ये पोस्ट की प्रेफरेंस बता दी है, तो आप अकॉर्डिंगली इसको फिल कर सकते हैं, ठीक है।